Welcome to PRATAP CLASSES। दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम फिर से बात करेंगे भारत से ज्योग्राफी, भारत की ज्योग्राफी से रिलेटेड खनिज संसाधन, जो कि हमने पहले धात्विक खनिज जो है हम पढ़ रहे हैं। धात्विक खनिज के अंदर हमने लोह खनिज को जो है पूरा कंप्लीट कर लिया है और आज हम बात करेंगे अलौह खनिज। तो आज हम अलौह खनिज के बारे में पूरी डिटेल से जानेंगे, जिसके अंदर तांबा, सोना, बॉक्साइट और मैप की सहायता से हम आपको बताएंगे कि किस किस राज्य में तांबा बॉक्साइट के उत्पादन क्षेत्र हैं, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। इससे पहले हमने कल पढ़ा था मैंगनीज, तो मैंगनीज के बारे में मैं आपको क्वेश्चन पूछ लेता हूं, जिसके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। तो आपको बताना है कि, कि मैंगनीज उत्पादक शीर्ष पहला राज्य बताइए। मैंगनीज उत्पादन में, मैंगनीज उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा है, इसका जवाब कमेंट में, कमेंट बॉक्स में देना है। मैंने कल ही बताया था। एक बताना है आपको मैंगनीज उत भंडारण मैंगनीज क्षमता के आधार पर प्रथम राज्य कौन सा है, इसका जवाब भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और विश्व में प्रथम स्थान पर कौन है मैंगनीज के अंदर, विश्व में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है मैंगनीज उत्पादन में, इसका जवाब भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो बात करते हैं आज के लोहे खनिज के बारे में, अलौह खनिज के बारे में, जो कि हम पूरा पढ़ेंगे आज, तांबा व बॉक्साइट के बारे में, मैप भी आपको मैं बताऊंगा। तो बात करते हैं आज के टॉपिक की। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार subscribe कर लीजिए और Bell icon दबाइए ताकि आपको Delly notification मिलता रहे। और आप कमेंट करके बताइए, कल हमारा <clears throat> जो है अधात्विक खनिज दो दिन में हमारा अधात्विक खनिज कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप बताइए कमेंट बॉक्स में कि कौन सा टॉपिक जो है NCERT book का सोल्यूशन करवाया जाए। आप टॉपिक बता दीजिए और लाइक कीजिए ताकि हम वही टॉपिक आपको उपलब्ध करवाएंगे। अलौह खनिज के बारे में बात करते हैं। भारत में अलौह खनिजों की संचित राशि व उत्पादन अधिक संतोषजनक नहीं है। यद्यपि ये खनिज जिनमें तांबा, बॉक्साइट, सीसा और सोना आते हैं। अलौह खनिज क्या होते हैं, जिनमें क्या है लोहे का अंश नहीं पाया जाता है, उसे अलौह खनिज कहा जाता है। और आपको याद रखने हैं कि क्वेश्चन इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा अलौह खनिज है या धात्विक खनिज है, तो तांबा, बॉक्साइट, सीसा और सोना क्या है, धात्विक खनिज है। अब इसके बाद में हम अधात्विक खनिजों के बारे में बात करेंगे। धातु शोधन, इंजीनियरिंग व विद्युत उद्योग महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, यानी इनका उपयोग जो है धातु शोधन, इंजीनियरिंग और विद्युत उद्योग महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं अलौह खनिजों की। अब बात कर लेते हैं हम तांबा की। तांबा की बात कर लेते हैं कि कहाँ का इसके क्षेत्र है, उसकी प्रकृति क्या है। तांबा, भारत में तांबे का उपयोग प्रागैतिहासिक काल से ही हो रहा है। इसे टीन मिश्रित करने पर कांस्य, जस्ते में मिलाने पर पीतल और लोहे में मिलाने पर इस्पात के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो आपको याद रखना है कि मिश्रित करने पर जो है इसे टीन में मिश्रित करने पर अगर टीन में मिला दिया जाए तो कांस्य कांस्य बन जाएगा। कांस्य जस्ते में मिलाने पर पीतल और जस्ते में मिलाने पर पीतल और लोहे में मिलाने पर इस्पात के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। आगे बात करें, देश में तांबे की प्राप्ति आग्नेय, अवसादी व कायांतरित तीनों प्रकार के चट्टानों में के में नसों के रूप में होती है, जिसमें कई प्रकार के पदार्थ मिले रहते हैं। अब आपको याद रखना है कि तांबे जो है, तांबा जो क्षेत्र है वो किस चट्टानों से प्राप्त होता है? आग्नेय और अवसादी और कायांतरित तीनों चट्टानों से जो है तांबा उपलब्ध करवाया जाता है। तो आगे बात करेंगे हम <clears throat> इसके प्रमुख खनिज क्षेत्र के बारे में। सल्फाइड यानी इसके प्रमुख खनिज के बारे में बात करेंगे, अयस्क के बारे में, चेल्कोपाइराइट और चेल्कोसाइट और बोरनाइट। ऑक्साइड की बात करें, क्रूपाइट, क्यूप्राइट एवं कार्बोनेट, कार्बोनेट का जो है मेचेलाइट और एजुराइट, इसके क्या है प्रमुख खनिज है ये। जैसे सल्फाइड के हैं चेल्कोपाइराइट, चेल्कोसाइट, बोरनाइट। ऑक्साइड के रूप में क्रूपाइट और कार्बोनेट के रूप में मेचेलाइट और एंजुराइट पाए जाते हैं। आगे बात करेंगे, भारत में तांबे के भंडार व उत्पादक क्रांतिक रूप में न्यून है। धातु वर्ध्य या लचीला, तन्य और ताप का सुचालक होने के कारण तांबे का उपयोग मुख्यतः बिजली के तार, मोटर ट्रांसफार्मर, जनरेटर बनाने, इलेक्ट्रॉनिक्स और रासायनिक उद्योगों में किया जाता है। अब क्वेश्चन जो विद्यार्थी राजस्थान पुलिस और वीडियो मेंस एग्जाम में जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं या ऑल इंडिया तैयारी जो कर रहे हैं रेलवे की है, तो यहाँ से क्वेश्चन उठता है कि निम्न में से साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, जीके से। क्या पूछेगा वो? बिजली के तार बनाने के लिए किस धात्विक खनिज का उपयोग किया जाता है या किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो तांबे का। मोटर ट्रांसफर में किसका उपयोग किया जाएगा? तांबे का। जनरेटर बनाने में किसका उपयोग किया जाएगा? तांबे का। तो ये आपको याद रखना है। ये लचीला, एक तो ये ताप का सुचालक होता है, ताप का सुचालक होता है, ये आपको याद रखना है। अब हम बात कर लेते हैं तांबे के प्रमुख निक्षेप, कहाँ कहाँ से निक्षेप होता है इसका। पहले ही बात कर लेते हैं राजस्थान के लिए। जो विद्यार्थी Rajasthan police, video mains exam, computer अनुदेशक की तैयारी कर रहे हैं या और राजस्थान एग्जाम की तैयारी करनी है तो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो खेतड़ी सिंगाना में निकलता है, झुंझुनू में निकलता है, खोदरिबा और अलवर। तो ये जो है खेतड़ी सिंगाना में सर्वाधिक तांबे की सबसे बड़ी खान है खेतड़ी सिंगाना में, और झुंझुनू में भी है, खोदरिबा है और अलवर में। तो ये आपको याद रखना है, ये राजस्थान के अंदर प्रमुख खाने के निक्षेप की खाने हैं। मध्य प्रदेश की बात करें तो मलाजखंड क्षेत्र और बालाघाट दो क्षेत्र हैं। झारखंड की बात करें तो सिंहभूमि, हजारीबाग, संथाल, परगना और पलामू। अब क्वेश्चन सीधा पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सी खान इस राज्य में नहीं है या झारखंड में स्थित राज्य तांबे की प्रमुख खान है, सिंहभूमि, हजारीबाग या बालाघाट दीजिए या सिंगाना दीजिए, तो ये आपको याद रखना है। आंध्र प्रदेश की बात करें गुटूर, कुरनूल व नेल्लोर, ये क्या है, आंध्र प्रदेश की प्रमुख तांबे की खान पाई जाती है।
आगे बात करेंगे, मध्य प्रदेश की बालाघाट की खदानें देश का लगभग बावन प्रतिशत तांबा उत्पादन करती है। झारखंड का सिंहभूमि जिला भी तांबे का मुख्य उत्पादक है। राजस्थान की खेतड़ी खदानें भी तांबे के लिए प्रसिद्ध है। तो आपको याद रखना है, यानी जो मध्य प्रदेश की यानी एमपी की जो बालाघाट खान है, जो बालाघाट की खदानें हैं, वहां से लगभग बावन प्रतिशत जो है तांबा उत्पादन उत्पन्न करता है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। और उसके बाद झारखंड का सिंहभूमि जिला भी तांबे का मुख्य उत्पादक है, ये आपको याद रखना है, झारखंड और मध्य प्रदेश दो। आगे बात करेंगे, के लिए प्रसिद्ध है तांबे के निक्षेप राजस्थान के झुंझुनू व अलवर जिलों में भी पाए जाते हैं। अब शीर्ष बात कर लेते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहले तो हम उत्पादक के रूप में बात करेंगे, यानी उत्पन्न करने वाले के रूप में, और शीर्ष तांबा यानी भंडारक क्षमता के आधार पर। उत्पादक के आधार पर बात करेंगे तो प्रथम पर मध्य प्रदेश है, बावन प्रतिशत मैंने बताया था अभी, बालाघाट जो इसकी खान है। द्वितीय पर राजस्थान है, खेतड़ी झुंझुनू वाले सिंगाना। तृतीय पर बात करें तो झारखंड। भंडारक क्षमता की बात करें तो भंडारक के अंदर राजस्थान हम आ जाएगा, अपना राजस्थान जो है टॉप पर आ जाएगा। द्वितीय की बात करें तो झारखंड और तृतीय स्थान पर मध्य प्रदेश आ जाएगा। अगर पूछ लिया जाए इनमें में से सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन है, तांबे का सर्वाधिक उत्पादक कौन करता है, मध्य प्रदेश करता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सर्वाधिक तांबे की भंडारक क्षमता किस राज्य में है, तो सर्वाधिक तो है राजस्थान के अंदर, ये आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे, <clears throat> एक लिमिटेड है जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड। ये सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की स्थापना कब होती है, तो उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना होती है। ये जो देश में तांबे का अग्रणी उत्पादन है। H C L Hindustan copper limited उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना होती है, ये आपको याद रखना है। इसके अंदर चार इकाइयां हैं, Khetri copper complex Rajasthan, Indian copper complex Jharkhand, Malajkhand copper project Madhya Pradesh में है और तजोला कॉपर प्रोजेक्ट महाराष्ट्र में। तो ये आपको याद रखना है कि copper Khetri copper complex Rajasthan में है, इंडियन कॉपर कॉम्प्लेक्स झारखंड के अंदर है, मलाजखंड कॉपर प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश में है और तलोजा कॉपर प्रोजेक्ट महाराष्ट्र के अंदर है। तो ये आपको याद रखना है, उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना होती है। अब हम बात करते हैं बॉक्साइट की। तांबा से रिलेटेड हमने पूरी बात कर ली, आपको याद रखना है इसकी खान कहाँ कहाँ पे है और सर्वाधिक जो है मध्य प्रदेश की खानों में पाया जाता है। उसके बाद उत्पादन की बात, भंडारण क्षमता की बात करें तो राजस्थान टॉप पर है इसके अंदर, और राजस्थान के अंदर खेतड़ी, सिंघाना, झुंझुनू के अंदर जो है तांबे की प्रमुख खान है, खोदरिबा के अंदर है, अलवर के अंदर है। मध्य प्रदेश की बात करें तो मलाजखंड है क्षेत्र है, बालाघाट क्षेत्र है। तो इस प्रकार के जो है क्षेत्र है आपको याद रखने हैं। और इसके जो है मैंने बताया था आपको कि यहाँ से देखिए इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इसका उपयोग बिजली के तार के मोटर में और ट्रांसफार्मर में, जनरेटर बनाने में, इलेक्ट्रॉनिक रासायनिक उद्योगों में इसका उपयोग किया जाता है। और मैंने इसकी यानी आपको ये चार राज्य राजस्थान, मध्य प्रदेश और झारखंड, आंध्र प्रदेश, ये चार राज्य आपको याद रखना है बस। आगे हम बात करेंगे बॉक्साइट की, इसके उत्पादक क्षेत्र क्या है और कहाँ पाया जाता है सर्वाधिक।
बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है, जिसे एल्यूमिनियम का ऑक्साइड भी कहा जाता है। अब आपको याद रखना है कि किसका अयस्क है, एल्यूमिनियम का अयस्क है, जिसका प्रयोग एल्यूमिनियम के निष्कर्षण में किया जाता है। यह कोई विशेष खनिज नहीं है, बल्कि एक सेल है जिसमें हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम ऑक्साइड मौजूद है होता है। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बॉक्साइट में क्या पाया जाता है, कौन सा अयस्क पाया जाता है, तो हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम ऑक्साइड पाया जाता है। अब बात करें आगे इसकी प्रकृति के बारे में, यह चिकनी मिट्टी जैसा पदार्थ होता है जो गुलाबी, सफेद अथवा लाल रंग का हो सकता है। यह रंग उसमें मौजूद लोहे की मात्रा पर निर्भर करता है। बॉक्साइट मुख्यतः टर्शियरी निक्षेपों में पाया जाता है। तो तांबा कहाँ पाया जाता था? तीनों जो थी अवसादी, कायांतरिक और आग्नेय चट्टानों में पाया जाता था। लेकिन जो बॉक्साइट है वो किसमें पाया जाता है? टर्शियरी निक्षेपों में पाया जाता है और ये लेटराइट चट्टानों में संबंध है इसका। यह अवशिष्ट अपक्षय का प्रतिफल है जिससे सिलिका का निक्षालन होता है, इसमें सिलिका का निक्षालन होता है। बॉक्साइट में एल्यूमिनियम का अंश पचपन से पैंसठ प्रतिशत पाया जाता है। यह विस्तृत रूप से प्रायद्वीपीय भारत के पठारी क्षेत्रों में तथा पर्वत श्रेणियों के साथ साथ देश के तटीय भागों में भी पाया जाता है। आगे बात करें, यद्यपि अनेक अयस्कों में एल्यूमिनियम पाया जाता है, परंतु सबसे अधिक एल्यूमिना क्ले जैसे दिखने वाले पदार्थ बॉक्साइट से ही प्राप्त किया जाता है। बॉक्साइट निक्षेपों की संरचना एल्यूमिनियम सिलिकटों से संबद्ध व्यापक भिन्नता वाली चट्टानों के विघटन से होती है। तो ये आपको याद रखना है कि यानी बॉक्साइट का संबंध एल्यूमिनियम से है और एल्यूमिनियम के अच्छा बात करें तो एल्यूमिनियम बॉक्साइट से एल्यूमिनियम जो है अच्छी गुणवत्ता का प्राप्त किया जाता है। आगे बात करेंगे, एल्यूमिनियम एक महत्वपूर्ण धातु है क्योंकि यह लोहे जैसी मजबूती के साथ साथ अत्यधिक हल्का उष्मा विद्युत का कुचालक भी होता है। अब क्वेश्चन इसलिए पूछा है कि निम्न में से एल्यूमिनियम विद्युत का होता है, सुचालक, कुचालक, इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको ये क्या होता है, सुचालक होता है विद्युत का, विद्युत का क्या ये सुचालक होता है। इसमें अत्यधिक धातुवर्धता जो पाई जाती है, धातुवर्धता पाई जाती है इसके अंदर। अब उत्पादक क्षेत्र के बारे में बात कर लेते हैं बॉक्साइट के, जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बॉक्साइट के प्रमुख उत्पादक वाले राज्य हैं उड़ीसा, झारखंड, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के अंदर बॉक्साइट पाया जाता है। उड़ीसा की बात करें तो कालाहांडी तथा संबलपुर इसकी प्रमुख खान है। बोलनगीर तथा कोरापुट, संबलपुर में बोलनगीर और कोरापुट। झारखंड की बात करें तो लोहरदगा जिले की पेटलैंड्स। गुजरात की बात करें तो भावनगर और जामनगर के बॉक्साइट पाए जाते हैं। अमरकटक के पहाड़ पठार के अंदर बॉक्साइट पाए जाते हैं छत्तीसगढ़ में। मध्य प्रदेश में कटकी, जबलपुर और बालाघाट में पाए जाते हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो कोलांबा, थाने, रत्नागिरी, सतारा, पुणे और कोल्हापुर, इसके अंदर महाराष्ट्र के अंदर बॉक्साइट के उत्पादन पाए जाते हैं। अब शीर्ष भंडारक क्षमता और उत्पादक क्षमता के बारे में बात कर लेते हैं। सर्वप्रथम बात करें भंडारक क्षमता में, यानी क्षमता के आधार पर प्रथम राज्य है उड़ीसा, द्वितीय स्थान पर आंध्र प्रदेश, तृतीय स्थान पर गुजरात और चौथे स्थान पर झारखंड है बॉक्साइट के उत्पादन में, भंडारक क्षमता में यानी संरक्षित के क्षेत्र में। शीर्ष चार उत्पादक के बारे में बात करेंगे, यानी जो उत्पन्न करते हैं। प्रथम बात करेंगे उड़ीसा ही रहे और द्वितीय स्थान पर गुजरात है, तृतीय स्थान पर झारखंड है और चतुर्थ स्थान पर छत्तीसगढ़ है। तो ये आपको आंकड़ा याद रखना है। आगे बात करेंगे विश्व में बॉक्साइट के उत्पादन में भारत का चौथा स्थान है, ये आपको याद रखना है, जबकि एल्यूमिनियम के उत्पादन में भारत का पांचवां स्थान है। बॉक्साइट के उत्पादन में कौन सा हो गया? चौथा स्थान हो गया, और एल्यूमिनियम के उत्पादन में कौन सा हो गया? भारत का पांचवां स्थान हो गया। तो ये आपको याद रखना है फैक्ट, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब हम बात करते हैं मैप की, कहाँ कहाँ जो है अब देख लेते हैं। अधात्विक खनिज है और अधात्विक खनिज में हम लोहा धातु पढ़ रहे थे। हम बात करेंगे मैप की सहायता से। ये देखिए राजस्थान में पहले बात कर लेता हूँ, खेतड़ी, अलवर और भीलवाड़ा और उदयपुर में तांबा व लोहा दोनों प्रकार के हैं, इसके अंदर मैप में दिए गए हैं मिक्स। ये देखिए तांबा और बॉक्साइट, तांबे का जो है चिन्ह ये होगा और ताम बॉक्साइट का चिन्ह ये होगा और तांबे का स्टार होगा। तो हम देख लेते हैं किस प्रकार है। ये देखिए यहाँ पे ये सभी के सभी तांबे की खान है, खेतड़ी, अलवर, खोदरिबा जो होती है, भीलवाड़ा और उदयपुर। यहाँ पे क्या है, राजस्थान के अंदर तांबा पाया जाता है यहाँ पे, ये आपको याद रखना है। उसके बाद बात करेंगे हम, ये देखिए जो है कटकी, अमरकंटक, ये जो क्षेत्र है ये कहाँ पाए जाते हैं, ये बॉक्साइट के क्षेत्र है। किसके है? बॉक्साइट की। और ये कौन सा राज्य आ गया, एमपी आ गया। यहाँ पे एमपी में बॉक्साइट के क्षेत्र है कटकी, अमरकंटक और बालाघाट। तीन बालाघाट जो है यहाँ पे एमपी के अंदर तांबे की खान है, और अमरकंटक और कटनी जो है, कटनी जो क्या है बॉक्साइट की है। अब हम बात करेंगे आगे, आगे बात करेंगे हम यहाँ पे फिर ये तांबे की आ गई हजारीबाग, सिंहभूमि, ये जो है तांबे की खान आ गई, हजारीबाग और सिंहभूमि ये तांबे की खान है। और ये यहाँ पे कौन सा राज्य आ जाएगा, यहाँ पे ये झारखंड आ जाएगा। कौन सा आ गया, झारखंड राज्य आ जाएगा। और यहाँ पे कौन सी है, हजारीबाग और सिंहभूमि तांबे की प्रमुख है खाने। यहाँ पे देखिए बिलासपुर, मैकालपहाड़ी और कोरापुट, ये कौन सा है, ये है बॉक्साइट के उत्पादक क्षेत्र। कौन कौन से है बॉक्साइट के उत्पादक क्षेत्र है, कौन कौन से, एक तो बिलासपुर और कोरापुट और ये आ जाएगा यहाँ पे उड़ीसा राज्य आ गया। ये कौन सा है, उड़ीसा राज्य आ गया। मैकाल पहाड़ी, बिलासपुर और कोरापुट पाए जाते हैं। अब यहाँ देखिए अरब सागर है, इधर इधर बंगाल की खाड़ी है, बांग्लादेश की, बांग्लादेश आ गया, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, भूटान की राजधानी थिम्पू है, नेपाल की काठमांडू और पाकिस्तान की आगे बात करेंगे हम, ये देखिए यहाँ पे लक्षद्वीप आ गया, यहीं पे सभी के सभी आठ डिग्री चैनल, नौ डिग्री चैनल और यहाँ पे दस डिग्री चैनल है यहाँ पे। और यहीं पे कल मैंने बताया था आपको राजस्थान पुलिस के अंदर पाक की खाड़ी है और मन्नार की खाड़ी है भारत और श्रीलंका के बीच में, जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। ये पूरा का पूरा अंडमान निकोबार आ गया। तो आज के लिए मैंने क्लियर आपको बता दिया है जो कि भारत में अलौह खनिज के अंदर तांबा व बॉक्साइट के बारे में। आगे हम बात करेंगे सीसा और उसके बारे में, अन्य जितने भी बहुमूल्य खनिज है उनके बारे में कल डिटेल से बात करेंगे और हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। और मैंने कहा था कि कमेंट बॉक्स में बताएं कि हम अगला टॉपिक कौन सा स्टार्ट करें। जो विद्यार्थी डेली पढ़ रहे हैं इस वीडियो को, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है कि इंडिया जीके जो है, इंडिया ज्योग्राफी एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। मैं आपको टॉपिक वाइज करवाता जाऊंगा और डेली आपको जो है बहुत अच्छे से समझाया जाता है और क्वेश्चन भी बताया जाता है कि यहाँ से पुट होने वाला है, क्योंकि राजस्थान पुलिस के अंदर और वीडियो मेंस एग्जाम के अंदर यहीं से क्वेश्चन आएंगे। आप देख लेना आगे और आराम से पढ़ते जाइए, ज़्यादा बड़ा भी वीडियो नहीं है, बारह मिनट या तेरह मिनट का वीडियो है, क्योंकि अच्छे से हम क्या पढ़ सकते हैं। तो जितने भी विद्यार्थी कमेंट कर रहे हैं वीडियो को एक बार लाइव लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जो विद्यार्थी अन्य तरीके से उन्हें भी फायदा मिले। और इसकी PDF मैं आपको डेली डालता रहता हूं। आपको जब आप देखेंगे तो आपको PDF में पार्ट नंबर मिलेगा, ये पार्ट नंबर मिलेगा। तो आज हमारा पार्ट नंबर ये सात आ गया है, उससे पहले हमने छः पार्ट नंबर आपको PDF हमने कल नानक क्लासेस ऐप टेलीग्राम पर और PRATAP CLASSES के टेलीग्राम पर हमने उपलब्ध करवा दिया है। तो वहाँ जाकर आप एक एक वीडियो आराम से देख सकते हैं। आपको जो अच्छे लगे आप नोट्स बना सकते हैं, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन जो है मैंने बताए थे वो क्वेश्चन लिख सकते हैं, क्योंकि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो Jai Hind Jai Bharat दोस्तों।